Hi everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ मेरा c-SECTION एक्सपीरियंस। तो आप लोगों ने मुझे बहुत टाइम से रिक्वेस्ट करी थी कि वीडियो मैं बनाऊँ, तो बस आज शेयर करने जा रही हूँ। तो जो लोग मुझे व्लॉग्स में देखते हैं उनको तो पता ही होगा कि मेरी delivery जो है वो दो महीने पहले हुई है, टेंथ ऑफ सितंबर में, और मुझे हुआ है बेबी बॉय। तो अगर आपको मेरा Delivery Experience देखना हो व्लॉग के फॉर्म में तो मैंने पूरा बनाया है वीडियो, आप चेकआउट कर सकते हैं, या मेरे व्लॉग्स देखने हो तो वो भी चेकआउट ज़रूर कर लीजिए, और अगर इंटरेस्टिंग लगे तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। एनीवेज, तो मेरी जो delivery हुई है वो हुई है thirty nine weeks and two days में। तो फुल टर्म pregnancy रही मेरी, बहुत ही हेल्दी pregnancy रही थी, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम मुझे हुई नहीं। जो भी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत आई थी वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आई थी, जो मैंने आपसे ऑलरेडी शेयर किया हुआ है। तो हाँ, फुल टर्म pregnancy थी, कोई भी मेजर इशू नहीं था, फिर भी मेरा c-SECTION हुआ। और उसका रीज़न ये है कि मेरे बेबी ने दो कॉर्ड अपने गले में लपेट लिया था, वो भी मैंने आपसे शेयर किया। तो एंड मोमेंट पे जाकर के पता चला कि ऐसा हो गया है, और फिर हमने c-SECTION Delivery प्लान करी। और मेरा delivery हुआ है Cloudnine हॉस्पिटल में, बैंगलोर में। तो कैसा रहा मेरा एक्सपीरियंस c-SECTION में, क्या-क्या होता है, कैसे होता है, वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो अगर आपकी होने वाली delivery अभी कुछ दिनों बाद, तो आपको बहुत सारे आइडियाज़ लग जाएंगे। ओके, तो जब डिसाइड हो गया कि मेरा c-SECTION होना है, हमने एक डेट डिसाइड कर लिया किस दिन हमें होना है, तो डॉक्टर ने हमें बोला था कि delivery से एटलीस्ट चार से पाँच घंटे पहले आके आपको एडमिट हो जाना है। तो delivery का टाइम जो डिसाइड किया था मैंने वो था साढ़े आठ बजे सुबह से लेकर के साढ़े दस बजे सुबह तक में। तो उस हिसाब से मैंने डिसाइड किया कि मैं पाँच बजे जा कर के एडमिट हो जाऊँगी। तो सबसे पहले हम लोग चले गए हॉस्पिटल, मैं और मेरे हस्बैंड। वहाँ जाकर के कुछ फॉर्म्स वगैरह हमने फिल किया। उसके बाद पहले ही उन लोगों ने हमें एक रूम अलॉट कर दिया, यानी कि delivery होने से पहले ही हमें अच्छा सा अपना रूम मिल गया। वहाँ पे हमने जाकर के सामान वगैरह अपना रख दिया। सबसे पहले वहाँ पे हमारा स्टार्ट हो गया एनएसटी होना, जो कि होता है नॉन स्ट्रेस टेस्ट। तो वो तो थर्टी सिक्स वीक से आपको पता ही होगा कि आपका होने लग जाता है हर वीक या दो वीक में एक बारी। तो वह एडमिट होते ही सबसे पहले डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आपका एनएसटी होगा, तो मैं वहाँ पे लेट गई। एनएसटी करना उन्होंने शुरू किया। ये इसलिए वो लोग करते हैं ताकि अगर उनको थोड़ा सा भी लगे कि बेबी को ऑक्सीजन की कमी हो रही है, बेबी का हार्ट बीट डाउन हो रहा है, तो फिर फटाफट वो लोग ऑपरेशन कर सकते हैं। और अगर सब कुछ स्टेबल रहा तो फिर जो प्लान्ड टाइम है उस टाइम पे कर सकते हैं। तो इस तरीके से एनएसटी होना स्टार्ट हुआ। साथ ही साथ में उन लोगों ने मुझे ड्रिप भी लगा दिया, जिसमें कि सबसे पहले ग्लूकोज चढ़ाते हैं क्योंकि आपको रहना है खाली पेट। तो मुझे बोल दिया गया था कि रात के ग्यारह बजे के बाद, c-SECTION होने से पहले वाले दिन के ग्यारह बजे रात के बाद में तुम्हें कुछ खाना नहीं है। और अगर प्यास लगती है, क्योंकि pregnancy में प्यास सबको पता है बहुत लगती है, तो भी तीन बजे रात के बाद में आपको पानी नहीं पीना है। अगर बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है तो एक सिप आप ले सकते हो, पर अवॉइड करने की कोशिश करिएगा। तो मैंने ग्यारह बजे के बाद मैंने कुछ खाया और मैंने तो पानी भी नहीं पिया कि भाई रिस्क क्यों लेने का, कुछ खाएंगे पिएंगे ही नहीं। तो सबसे पहले ड्रिप लगा के वो लोग आपको ग्लूकोज चढ़ाना स्टार्ट करते हो क्योंकि आपका पेट खाली है। साथ में कुछ मेडिसिन वगैरह भी वो लोग डालना स्टार्ट करते हैं जो भी। तो वो सब प्रोसेस स्टार्ट हो गया। ये सब होते होते फोर्टी मिनट्स के लिए हम लोग रूम में थे। उसके बाद में कपड़े बदल के सबसे पहले वो लोग मुझे व्हील चेयर पे लेकर के चले गए c-SECTION करने के लिए। आराम से हंसते हुए हस्बैंड को मैंने बाय किया, उन्होंने मुझे ऑल द बेस्ट बोला और मैं व्हील चेयर पे बैठ गई।
जाने के लिए सीधा ऑपरेशन थिएटर। पर सीधा ऑपरेशन थिएटर लेके वो लोग नहीं जाते हैं, सबसे पहले आपको रिकवरी रूम में कुछ देर के लिए रख देते हैं। तो पहले वहाँ पे मुझे जा कर के लिटा दिया और वहाँ पे भी मुझे कुछ एंटीबायोटिक अगेन ड्रिप के फॉर्म में चढ़ाया और उसके साथ में एक दो और चीज़ें भी उन्होंने मेडिसिन वगैरह दे दी। और फिर मेरी डॉक्टर आई, जिनको देख के मुझे बड़ा अच्छा लगा, सुकून लगा, क्योंकि शुरू से जिसको आप देखते आ रहे हो वो डॉक्टर जब आपको मिलती है लास्ट मोमेंट में तो आपको अच्छा लगता है। तो मैम आई, उन्होंने मुझसे पूछा are you okay, are you nervous? मैंने कहा no, I am not nervous, I am fine. तो उन्होंने वेरी गुड, ठीक है, आपका प्रोसेस जो है वो हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्योंकि मैंने साढ़े आठ से साढ़े दस का टाइम बोला था, तो उन्होंने टारगेट किया था कि पौने नौ को मैं ओटी में चली जाऊँ। तो बस वो जो ड्रिप चढ़ा रहे थे वो जैसे ही फटाफट में उन्होंने चढ़ाया वो ख़त्म हुआ। उसके बाद में ब्लड प्रेशर भी वो लोग कांस्टेंट मॉनिटर करते रहते हैं। जब से आप एडमिट हो गए ना, अपने रूम में जाओगे, तब से बीपी भी मॉनिटर करना स्टार्ट करते हैं। तो वो भी एक तरफ मॉनिटर हो रहा था और यहाँ से एंटीबायोटिक चढ़ रहा था। उसके बाद आधा घंटा मैं वहाँ पे रही होंगी और फिर मुझे ओटी मिलेगा। ओटी में आराम से आप चल के जाते हो, मतलब एक तरफ में आपका लगा रहता है ड्रिप का सारा चीज़ें और आप चल के जाते हो। और साथ ही साथ में वो लोग लगा देते हैं आपको कैथेड्रल भी, क्योंकि अब जो आप टॉयलेट करोगे वो आप उस कैथेड्रल के थ्रू ही करोगे, आपको बाथरूम जाना नहीं है चौबीस घंटे के लिए। तो वो लोग वो भी लगा देते हैं, जिसमें कि लगाते वक्त थोड़ा सा हल्का सा पेन करता है, उतना ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पेन करता है। एक पाइप सी मोटी सी लगा देते हैं और एक थैली रहती है, वो भी आपके साथ में आपको पकड़ना है। तो एक हाथ से वो थैली पकड़ा, एक हाथ से नर्स ने आपको पकड़ा और आप आराम से वॉक करके ओटी तक चले जाते हो। ओटी में जाने के बाद में मैं पहले भी ओटी दो बार जा चुकी हूँ अनफॉर्चुनेटली। एक बार मैं गई थी, मेरा लैप्रोस्कोपी हुआ था, डायग्नोस्टिक लैप्रोस्कोपी, और दूसरी बार मेरा एचएसजी हुआ था जो मैंने अंडर एनेस्थीसिया करवाया था। मैंने ये सब शेयर किया है ऑलरेडी कंसेप्शन स्टोरी में। तो दो बार मेरा अनफॉर्चुनेटली ओटी का एक्सपीरियंस था, तो मुझे आइडिया था कि कैसा रूम होता है, तो वो सब कुछ मुझे आइडिया था, तो उतना मैं टेंशन में नहीं थी, मुझे डर नहीं था कि कैसा होगा अंदर, क्या होगा। एनीवेज, तो मैं अंदर गई, वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं, फिर आपको वो लिटाते हैं। थोड़ी देर के लिए मैं लेटी रही, मेरी डॉक्टर भी वहाँ पे आई। उसके बाद में सबसे पहले आपको मिलने आते हैं एनेस्थीसिया वाले डॉक्टर, क्योंकि अगर आपका c-SECTION हो रहा है तो आपको बैकबोन में नीचे के साइड में आपको पड़ता है EPIDURAL एनेस्थीसिया। तो डॉक्टर आए एनेस्थीसिया वाले, उन्होंने मुझसे नाम पूछा, आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हो, बस आपको मतलब ईज आउट करने के लिए वो ऐसा पूछते हैं। तो बातें बातें करी और उन्होंने मुझे कहा कि जब भी तुम्हें कोई भी दिक्कत हो तो तुम मुझे बताना, मैं तुम्हारे बाजू में ही खड़ा रहूँगा, क्योंकि जो डॉक्टर होंगी आपकी गायनेक वो तो सामने की तरफ होंगी, पर ये जो डॉक्टर होते हैं एनेस्थीसिया वाले वो आपके साथ में लेफ्ट में या राइट में खड़े रहते हैं। तो मैंने बोला ठीक है। मैं बहुत ही काम थी, कंपोज थी। जो लोग मेरे व्लॉग्स फॉलो करते हैं, जो मुझे पर्सनली मतलब व्लॉग के थ्रू जानते हैं तीन चार सालों से, उनको पता होगा कि मैं हमेशा ऐसी ही रहती हूँ, मैं डरती नहीं, घबराती नहीं। तो मुझे कोई भी डर, कोई घबराहट नहीं था। एंड मुझे मेरे डॉक्टर्स पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट था। मुझे वैसे भी डॉक्टर्स पे बहुत ट्रस्ट है। मेरे पापा डॉक्टर थे, मैं डॉक्टर की बेटी हूँ, तो मुझे डॉक्टर्स के स्किल्स पे कंप्लीट भरोसा है। और इस टाइम पे आपको बिल्कुल सरेंडर कर भी देना चाहिए, क्योंकि वही आपके और आपके बच्चे के लिए भगवान है। तो मुझे बिल्कुल भी डर नहीं था कि क्या होगा नहीं होगा। I was well prepared, I was well informed. मैंने तैयारी कर रखी थी मेंटली भी, फिजिकली भी कि क्या क्या होने वाला है।
तो मुझे कोई डर नहीं था। तो उन्होंने मुझे बोला ठीक है कुछ भी हो तो मुझे बताना, अभी हम आपको देंगे EPIDURAL एनेस्थीसिया जो आपके बैकबोन में पड़ेगा, और जैसे जैसे मैं आपको बोलता हूँ, और उनके एक असिस्टेंट भी थे, जैसे जैसे ये आपको बोलेंगे मैं बोलूँगा आपको बस वो फॉलो करना है। तो ठीक है, तो पहले तो मैं लेटी हुई थी आराम से, फिर उन्होंने कहा उठ के बैठ जाओ, तो मैं उठ के बैठ गई। मुझे आइडिया था कि ये एनेस्थीसिया जो है EPIDURAL कैसे देते हैं, मैंने इसका देखा था वीडियोज़, फोटोज़, बुक्स में भी पढ़ा था, तो मुझे पूरा आइडिया था कि आपको बैठ के बैकबोन में लेना है। तो आई वॉज प्रिपेयर्ड, तो मैं खुद घूम गई एक साइड में, सामने मैं देख रही हूँ कि जो मेरी गायनेक है वो तब तक अपना पहन रही हैं ग्लव्स वगैरह, तैयारियाँ चल रही हैं। ओटी में अंदर सिर्फ आपके गायनेक और ये डॉक्टर नहीं होते हैं, अंदर में ना 8-9 लोग होते हैं अलग अलग हेल्प करने के लिए डॉक्टर्स को होते हैं, तो बहुत सारे लोग थे वहाँ पे। एनीवेज, तो फिर उसके बाद में उन्होंने मुझे कहा साइड में आओ, तो आपका ना वो बोलते हैं पहले तो स्ट्रेट हो जाओ, बैकबोन को स्ट्रेट कर लो, उसके बाद बोलते हैं आपको बेंड करना है आगे की तरफ, ठीक है, और जो आपका सर है ना उसको पूरा से झुका देना है, फिर भी बैकबोन को आपको स्ट्रेट रखना है एक तरफ में मुड़ के, और पीछे ना जो आपका गाउन होता है उसको वो लोग ओपन कर देते हैं। तो ऐसे करके एक बंदा था, उन्होंने मेरा सर भी पकड़ लिया था कि मैं ज़्यादा मूव ना करूँ, और उन्होंने कहा कि आपको बस एकदम स्ट्रेट रहना है, मुंडी नीचे करके रखना है, हिलना नहीं है। तो मैंने कहा ठीक है। ऐसे करने के बाद में वो पीछे वो बोलते हैं कि अब मैं आपको इंजेक्शन दे रहा हूँ, जस्ट रिलैक्स। उसके बाद उन्होंने मुझे इंजेक्शन दिया। मुझे इंजेक्शन का जो पेन है वो बिल्कुल भी फील नहीं हुआ। अभी वो डॉक्टर इतने एक्सपीरियंस थे इसलिए फील नहीं हुआ कि नहीं फील होता है, मुझे नहीं पता, तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं। मुझे पता चला कि वो इंजेक्शन दे रहे हैं, पर ऐसा नहीं है कि मैं हिल गई या मुझे बहुत डर, डर लग रहा हो या दर्द हो रहा हो। उन्होंने मुझे इंजेक्शन आराम से दिया। इंजेक्शन देने के बाद ना थोड़ा-सा हड़बड़ाहट सी हो गई, क्योंकि जो उनका असिस्टेंट डॉक्टर था जो मेरे सामने था, जो मेन डॉक्टर थे वो तो दे रहे थे इंजेक्शन, जो उनका असिस्टेंट था जैसे इंजेक्शन देना स्टॉप हुआ ना, वैसे उसने मुझे बोला कि बस आपको फटाफट लेट जाना है, लेट मत करो, फटाफट लेट जाओ। तो उसने मुझे हड़बड़ा दिया, क्योंकि क्या होता है ना, ये इंजेक्शन देते ही विद इन फ्यू सेकेंड्स में ना आपके नीचे की बॉडी जो कम्प्लीटली नम हो जाएगी, तो एक बार नम हो जाएगी तो फिर आप लेट नहीं पाओगे अच्छे से। तो उसने मुझे हड़बड़ा दिया कि फटाफट लेट जाओ लेट जाओ, तो मैं भी हड़बड़ा गई। फिर जो डॉक्टर थे उन्होंने मुझे बोला रुको रुको रुको, इट्स ओके इट्स ओके, आराम से आराम से। तो फटाफट मैं लेट गई, मैं पैर को सीधा कर लिया, और जैसे मैंने पैरों को सीधा किया ना, कितना टाइम लगा होगा मुझे इंजेक्शन देने के बाद, 20-25 सेकंड लगे होंगे। 20-25 सेकंड के अंदर ही ना नीचे का पूरा पार्ट मेरा नम हो गया, मतलब मुझे कुछ पता नहीं चला था, नीचे सब कुछ हैवी सा लग रहा था। मतलब ऐसा फील होगा आपको जैसे आपके पैर जो हैं वो इतने मोटे मोटे पैर हो गए हैं, ऐसा फील होगा, पर आप उसको हिला नहीं पाओगे, और वो कमर से नीचे तक ऐसा लगता है कि बस अब इतना पोर्शन हिल रहा है, नीचे कुछ हिल नहीं रहा है। साथ ही में मुझे डॉक्टर ने बोल दिया कि आपको कुछ भी हो जाए अपने हाथ मूव नहीं करना है। तो बेसिकली ओटी में आपके हाथ को इस तरीके से कर देते हैं, पाँव तो एक तरफ नीचे की तरफ में पड़ा हुआ और आप लेटे रहते हो। तो उन्होंने बोला कुछ भी हो, जो भी हो जाए, in any situation don't move your hands, कुछ होता है तो मुझे बोलो, मैं बाजू में हूँ। तो मैंने सोचा कि ऐसा तो क्या होगा कि मुझे हैंड इतना मूव करना पड़ेगा, क्यों मैं मूव करूँगी, जब दे ही दिया है इंजेक्शन तो सब तो ठीक ही है। मैंने बोला हाँ ठीक है, इट्स ओके। तो मैंने भी अपना हाथ ऐसे कर लिया। उसके बाद में तुरंत में सामने की तरफ में वो लोग एक छोटा सा पर्दा लगा देते हैं, मतलब आपको दिखता होता है डॉक्टर का हेड कि वो आपको ऑपरेट कर रहे हैं, पर उसके बियॉन्ड नीचे कुछ दिख नहीं रहा होता है। फिर मुझे पूछा डॉक्टर ने, एनेस्थीसिया वाले डॉक्टर ने ही पूछा कि आपको आंखें खुली रखनी है या आंखें बंद रखनी है।
तो मैंने बोला इट्स ओके, मैं आंखें खुली रख सकती हूँ, क्योंकि पर्दा लगा है तो वैसे भी मुझे कुछ दिख तो रहा नहीं है, तो क्या करने का। पर ऊपर ना बहुत लाइट्स रहती है, जैसे अभी मेरे सामने <laughs> रिंग लाइट है ना, ऐसे भारी भारी लाइट्स ऊपर सर पे रहती है, तो वैसे भी आप आंखें ना क्लोज नहीं रख पाओगे, मतलब ओपन नहीं रख पाओगे, हैवी लाइट होती है। तो मैंने बोला इट्स ओके, मैं ओपन रखूँगी। इधर मैंने उनको ये बोला, इधर सा-, साइड से पता नहीं कौन आया, उसने मेरे आंखों पे कपड़ा बांध दिया। वो कपड़ा नहीं आता जो आप ऐसे मास्क लगाते हो, आई मास्क, फट से उन्होंने मेरे आंखों पे आई मास्क डाल दिया। तो मैंने भी कहा चलो ठीक है कोई नहीं। तो ये सब ना बहुत फास्ट फास्ट होता है, मतलब ऐसा नहीं कि आराम आराम से हो रहा है। तुरंत एनेस्थीसिया दिया, तुरंत लिटाया, उन्होंने मुझसे पूछा नहीं कि एक बंदे ने मेरे आंखों पे मास्क लगा दिया, और ना एक लाइट सा म्यूजिक भी प्ले कर दिया, गायत्री मंत्र। तो साइड से मुझे ना गायत्री मंत्र की आवाज़ आ रही थी। बस उसके बाद डॉक्टर जो थी मेरी, उन्होंने कहा कि हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं process, okay don't worry everything is fine. तो मैंने कहा ओके मैम। मैं सोच रही हूँ कि मेरे हस्बैंड अभी तक क्यों नहीं आए, क्योंकि हमने बात कर रखी थी कि मेरे हस्बैंड ओटी में मुझे ज्वाइन करेंगे। तो जब ना आपका हो रहा होता है वेजाइनल delivery, तब जो होता है आपका delivery रूम, वहाँ पे तो आते ही हैं आपके हस्बैंड साथ में लेबर रूम में, लेकिन ओटी में भी है ना परमिशन लेके आप ला सकते हो। तो हमने ना पहले बात कर रखी थी, उन्होंने कहा था हाँ हाँ आपके हस्बैंड आपको ज्वाइन करेंगे, और मेरे हस्बैंड को भी बोल दिया था कि आप जा सकते हो। तो मैं सोच रही हूँ कि इतना कुछ हो गया, मेरे हस्बैंड तो कहीं है नहीं। मनी मन ना ये सोच रही हूँ कि मेरे हस्बैंड क्यों नहीं अभी तक आए। एनीवेज उसके बाद में अब प्रोसेस जो स्टार्ट होता है, नीचे कुछ फील नहीं हो रहा, पर आपको ना फिर भी पता चलता है कि आपके साथ में क्या-क्या हो रहा है। तो जैसे उन्होंने पहला कट मारा, बहुत फटाफट मारा, मतलब मेरी आंखें बंद हुई, विद इन दो चार सेकंड में ही मुझे फील हुआ, जैसे कोई जिप खोलता है तो कैसा फील होगा। मान लीजिए अगर आपने जिप खोला तो आपको हल्का फील होगा ना, आपने जिप खोला है किसी चीज़ का अपने बॉडी पे, वैसे ही चलता है पता कि एक जिप खुला और उसके बाद मैं समझ गई अच्छा इन्होंने कट तो कर दिया है, प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। एनीवेज आप क्या कर सकते हो, आप बस गायत्री मंत्र सुनो, अच्छा अच्छा सोचो। और मुझे अभी भी ना मुझे कोई डर नहीं लग रहा था, आई वाज जस्ट ओके कि हाँ ये ये प्रोसेस तो होना ही है, एंड बस बेबी की जो रोने की आवाज़ है वो सुननी है। मेरे दिमाग में वो चल रहा था कि वो कितने देर में मुझे सुनाई पड़ेगी, मेरे हस्बैंड कब आएंगे, ये सब मेरे दिमाग में चल रहा था। फिर उन्होंने अपना स्टार्ट किया, तो जिप जैसा जो फीलिंग आई खोलने की, उसके विद इन फोर फाइव मिनट्स ही हुए होंगे। फोर फाइव मिनट्स के अंदर ही ना मुझे शायद फोर फाइव मिनट्स में ज़्यादा बोल रही हूँ आपको ना, ओटी में समय का पता नहीं लगता, शायद उससे भी जल्दी हो गया। जैसे ही कुछ समय बीता होगा, एक प्रेशर सा मुझे फील हुआ कि कुछ बहुत ही ज़्यादा प्रेशर से किसी ने मेरे बेली से कुछ निकाला। वो फील आपको होता है, दर्द नहीं होता, कुछ भी दर्द नहीं होता, पर वो प्रेशर आपको फील होता है कि कुछ बाहर निकला। और बाहर निकलने का मैं समझ गई कि ये तो उन्होंने निकाला है, अब कुछ ही देर में बेबी की रोने की आवाज़ सुनाई पड़ेगी। तो वो मैं सोच रही हूँ कब सुनाई पड़ेगी। फिर उसके कुछ सेकंड्स के बाद में बेबी की रोने की आवाज़ सुनाई पड़ जाती है। तो मतलब समझ में आ गया कि कैसे उन्होंने बाहर निकाला होगा। और बेबी रो रहा था उस टाइम पे, तो आपकी आंखों से आंसू आने ही है, मतलब कोई भी नहीं होगा जिसकी आंखों से आंसू नहीं आएंगे। मेरे भी आंखों से आंसू आने लगा। और सबसे पहले मेरे एनेस्थीसिया वाले डॉक्टर ने, क्योंकि वो यहीं पे खड़े थे और जब ये निकल रहा था ना बेबी, तो उन्होंने मेरा हाथ ज़ोर से पकड़ लिया।
और मुझे ऐसा फील हुआ ना कि ये ना मेरे हस्बैंड ने मेरा हाथ पकड़ा है, मतलब मुझे क्या पता किसने पकड़ा है, मुझे बस लगा कि हाँ किसी ने ज़ोर से मेरा हाथ पकड़ा, तो मैंने भी ज़ोर से उनका हाथ दबाया जब वो निकाल रहे थे बेबी को। पेन नहीं हो रहा था, बस जस्ट प्रेशर फील हो रहा था और उन्होंने हाथ दबाया, तो मुझे एक सेकंड लगा कि अच्छा मेरे हस्बैंड आ गए, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा है, and I was so happy, चलो ठीक है वो भी बाजू में खड़े हैं, वो देख रहे हैं ऐसा। उसके बाद बेबी जब रोता है तो आंखों से मेरे आंसू आ रहे थे, सबके आते ही होंगे I am sure, बड़ा अच्छा लगता है। तो फट से सबसे पहले मेरे को मेरे डॉक्टर ने बोला यहाँ से, जिन्होंने मेरे हाथ पकड़ा हुआ था, कि कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको लड़का हुआ है। और ना मैंने तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि अच्छा ये मेरे हस्बैंड नहीं है, क्योंकि ये आवाज़ इधर से आ रही है जिसने मेरा हाथ पकड़ा है, तो ये तो डॉक्टर ही है। तो मैं मैंने कुछ नहीं बोला और उन्होंने तुरंत मेरी पट्टी हटा दी। उसके बाद में तब मैंने देखा अरे ये तो डॉक्टर है ये, मैं तब से सोच रही हूँ कि ये अंगद है। मैंने कहा अच्छा। फिर मेरी जो डॉक्टर थी गायनेक जो उधर कर रही थी काम, तो उन्होंने भी पर्दे के ऊपर से मुझे बोला मुबारक हो बेटा हुआ है। मैंने कहा थैंक यू मैम। फिर आंसू तो निकल रहे थे। उसके बाद मैं सोच रही हूँ लेफ्ट राइट थोड़ा देखने की कोशिश कर रही हूँ कि मेरे हस्बैंड तो है ही नहीं, मतलब यहाँ पे क्या हो गया, उन्होंने तो कहा था ओटी भेजेंगे, मतलब उन्होंने नहीं भेजा। तो मेरे दिमाग में वो भी चल रहा था, बेबी का आ गया उसकी खुशी भी चल रही थी और मुझे रोना भी आ रहा था। उसके बाद में बेबी को लेके कहीं तो चले गए क्योंकि आवाज़ रोने की जो है वो थोड़ी सी कम आने लगी, तो मुझे लगा चलो क्लीनिंग करने चले गए। तो यहाँ तक जो प्रोसेस है ना, बड़ा आपने देखा फटाफट ये प्रोसेस हो गया, कुछ भी दर्द नहीं हुआ, बस पता चला कि हाँ निकाला गया है। अब आगे जो थोड़ा सा जो हुआ ना वो उतना अच्छा नहीं था मेरे लिए, पर चलिए ये तो था कि बेबी तो सेफ है, बेबी बाहर आ गया, अब ठीक है मुझे ये लोग फिक्स करेंगे। तो जब उन्होंने मुझे फिक्स करना स्टार्ट किया, मतलब जब आपकी वापस से सिलाई होनी स्टार्ट होती है, वो ऑर्गन्स को अंदर पुश कर रहे थे, मुझे ऐसा फील हो रहा था। अचानक से ना मेरे लंग्स पे मुझे प्रेशर फील होने लगा, मतलब I am sure वो अंदर पुश कर रहे थे कुछ, मुझे फील आ रहा था कि मेरा टेबल थोड़ा हिल रहा है, मेरा नीचे का बॉडी भी थोड़ा हिल रहा है और वो लोग अंदर कुछ पुश कर रहे हैं, और वो पुश करने का प्रेशर मुझे ना लंग्स तक आ रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे घुटन सी हो रही है, मैं सांस नहीं ले पा रही और थोड़ा अजीब सा मुझे लग रहा था। तो मुझे लगा चलो ठीक है दो चार मिनट में मे बी वो लोग ये स्टॉप कर देंगे, पर तीन चार पाँच मिनट हो गए वो कांस्टेंट उसको पुश कर रहे हैं, दबा रहे हैं, और ये प्रेशर होते होते ना अचानक से मुझे वॉमिटिंग जैसा लगने लग गया। मुझे लग रहा था कि आई थ्रो अप। तो डॉक्टर ने मुझे बोला था कि कुछ भी हो हाथ नहीं उठाना, तो मैं हाथ तो उठा नहीं सकती हूँ। तो बाजू में जो डॉक्टर खड़े थे उन, उनको मैंने बोला कि आई वांट टू प्यूक। तो उन्होंने बोला क्या, अब मैं ज़ोर से बोल भी नहीं पा रही हूँ। मैंने कहा मुझे उल्टी आ रही है। तो उन्होंने बोला okay wait wait wait, don't raise your hands, wait. तो उनका जो असिस्टेंट था उसको उन्होंने बोला कि वो लेकर के आओ, एक बैग लेकर के आओ, वॉमिट बैग। तो वो लोग रखते हैं इंतज़ाम, मतलब मुझे लगता है कि शायद ये कॉमन प्रॉब्लम होगी या पता नहीं मेरे साथ ही हुई। जैसे वो बैग लेकर आया तब तक तो मुझे बहुत मुश्किल से मैंने कंट्रोल किया। जैसे वो लेकर आया मुझे उल्टी हो गई। तो उल्टी किया, डॉक्टर ने मुझे बोला इट्स ओके इट्स ओके, कोई दिक्कत नहीं है, तुम कर लो उल्टी, कोई बात नहीं है, तुम कम्प्लीटली फाइन हो। तो एक उल्टी हुई, दो उल्टी हो गई, वो ना प्रेशर से मुझे उल्टी हुई, वो अजीब सा प्रेशर छाती तक फील हो रहा था कि कुछ दबा रहे हैं, कुछ पंच कर रहे हैं, कुछ कर रहे हो। वो थोड़ा सा जो मैं बोलूँगी कि चार पाँच मिनट थे जब तक मुझे उल्टी नहीं हुई ना, जब तक मैंने कंट्रोल किया, उनको बताया, फिगर आउट किया क्या हो रहा है मेरे साथ।
वो मुझे थोड़ा-सा वियर्ड सा लग रहा था, अजीब सा लग रहा था, पर जब मैंने उल्टी दो कर दी, बैक टू बैक दो कर दी ना, फिर मुझे थोड़ा अच्छा लगने लगा। और उल्टी होने के साथ साथ में ना मुझे एक चीज़ और फील हो रही थी, उल्टी भी लग रही थी और ना मुझे ना ब्लड रश भी फील हो रहा था, लाइक प्रेशर फील हो रहा था लंग्स तक, उल्टी आ रही थी and I was feeling little blood rush कि हाँ ब्लड होता है ना, आप उल्टे हो जाते हो अगर बहुत देर के लिए तो आपको कैसा फील होगा कि आपके नाक से ब्लड निकलेगा, वो भी मुझे फील हो रहा था। वो भी मैंने उनको बताया कि I am feeling blood rush, तो he was like it's okay, it's okay, it's normal, don't worry, don't worry. फिर तो मैंने उल्टी करी, तो वो उल्टी करते ही जो दूसरी बार मैंने करी ना, अचानक से आई वाज ओके कि हाँ ठीक है, मतलब लगा कि हल्का सा हो गया। और डॉक्टर उधर से अपना जो सिलाई का काम है वो अपना कर रही थी, वो चल रहा था, पर मुझे वो दिख नहीं रहा था। जैसे मैंने उल्टी करी उसके बाद उन्होंने मुझे ऐसे वाइप वाइप किया, वाइप करते ही मैं जैसे ही ऐसे नॉर्मल हुई, उन्होंने बेबी ला करके मेरे ऊपर रख दिया। एंड वाओ, मतलब जो पिछले तीन चार मिनट में मैं फील कर रही थी, परेशान थी, क्या हो रहा है, ब्लड रश हो रहा है, उल्टी हो रही है, तुरंत वो सारी परेशानी मतलब ऐसा लगा कि एकदम चली गई, क्योंकि बेबी को उन्होंने ला करके एकदम मेरे ऊपर रख दिया। एंड आई स्टिल रिमेंबर कि नीवू, मेरा बेबी जिसका नाम नीव है, और वो उसकी आंखें खुली हुई थी कम्प्लीटली, वो मुझे ऐसे देख रहा है, मैं उसको देख रही हूँ, और उन्होंने ना ऐसे करके लिप्स उसके टच करा दिए मेरे बॉडी पे, तो वो मुझे हल्का हल्का लिक कर रहा है और मैं उसको देख रही हूँ। मतलब इतना प्यारा मोमेंट था कि मैं सब भूल गई कि अभी क्या हो रहा था। मैं ये तक भूल गई कि मेरे हस्बैंड का है, जब मैं तब से सोच रही थी कि हस्बैंड का है, हस्बैंड का है, वो भी मेरे दिमाग में नहीं आ रहा था। And I was just feeling so relax, so happy. वो फीलिंग मैं आपको बता नहीं सकती, इतना अच्छा लगता है ना। फिर उन्होंने बेबी को रखा वहाँ पे, तीन चार मिनट के लिए रहने दिया, फिर उठा करके ना एक स्ट्रेचर टेबल टाइप था कुछ तो, थोड़े दूर में मेरे साइड से वहाँ पे लाके रख दिया। और उसके आगे ना कुछ और भी सामान वगैरह रखा था, तो मुझे बेबी का पेट तक नहीं दिख रहा था, उसके पैर दिख रहे थे कि ठीक है वो मेरे से थोड़ा सा दूर वहाँ पे लेटा है और उसके पैर कांस्टेंट हिल रहे थे। तो उसको क्लीन करके बेसिकली वो लोग ला चुके थे। और मेरा यहाँ पे अगेन चल रहा है प्रोसेस, कुछ तो वो लोग कर रहे थे, मैंने ध्यान ही नहीं दिया, छोड़ो जो भी कर रहे हैं। मैं बस ऐसे करके साइड से बेबी को देखने लगी, उसके पैर ऐसे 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 हिल रहे थे प्यारे प्यारे, मैं देख रही हूँ वाह कितना एक्टिव है। ये देख ही रही थी मैं, तब तक मैं अचानक से ना पीछे साइड से मेरे ऐसे सर पे हाथ आया और मैं देखती हूँ तो मेरे हस्बैंड आ गए। वो पीछे साइड से वो आए, वो पूछ रहे कैसी हो, ठीक हो? मैंने कहा हाँ हाँ ठीक हूँ, कोई दिक्कत नहीं है ना? मैंने कहा नहीं, बेबी को देखा? तो उसने बोला हाँ मैंने देखा, मैंने गोद में भी लिया। मैंने कहा हाँ बेटा हुआ है। कि हाँ मुझे पता है, बहुत सुंदर है। और ही वॉज ऑल्सो क्राइंग।
बेबी हो गया है। बहुत प्रिटी है। बहुत बहुत ज़्यादा प्रिटी है। बहुत ब्यूटीफुल बेबी है।
तो बेसिकली वो हस्बैंड को लाए, पर जब आपका हो गया, मतलब बेबी निकल के क्लीन होके भी आ गया ना और आपकी सिलाई चल रही है, उस टाइम पे वो अंगद को अंदर लेकर आए, उससे पहले जो बर्थ विटनेस करने को तो नहीं लेकर आए। एनीवेज तो फिर मैंने कहा वहाँ पे देखो बेबी है, ऐसे मैंने उसको बोला, बोला हाँ हाँ मैं बहुत चार पाँच मिनट में गोदी में लेकर था। तो मतलब क्लीन करवा के ना, ऐसा बाद में मुझे मेरे हस्बैंड ने बोला कि बेबी हो गया होगा, वो बाहर ही खड़े थे, इनको बोला था वेट करो, उनको पहना दिया था पूरा ड्रेस वगैरह जो अंदर ओटी के लिए चाहिए कैप वगैरह सब कुछ, और कहा था हम आपको बुलाएंगे। तो बोला कि बेबी लेकर वो लोग बाहर गए। तो मतलब मैं जब देख रही थी कि बेबी निकला, रोया, फिर कहीं चला गया, तो नहा के ऐसे ही वो हस्बैंड के पास लेके चले गए थे, रैप करके अच्छे से उनके हाथ में रखा, उसने देखा, बताया उनको कि लड़का हुआ है, फेस देखा। तो चार पाँच मिनट अंगद ने बोला कि बेबी मेरे पास था। फिर बेबी को फिर वो लोग लेके चले गए शायद और कुछ पहनाने के लिए, और फिर इनको बोला कि अब आप अंदर जाओ। तो इस तरीके से हुआ कि बेबी दिखाते हैं आपकी फैमिली वालों को, हस्बैंड को बाहर निकल के, फिर हस्बैंड को अंदर भेजते हैं। तब तक तो बेबी क्लीन हो गया, मेरा भी सिलाई चल रहा था, पर ऐसा नहीं है कि मेरा काम हो गया था, मैं मैं चल रहा था काम, डॉक्टर्स वहीं पे थे। मेरे हस्बैंड ने बोला मैं देख रहा हूँ कि पर्दे के उधर चल रहा है, तुम्हारा ब्लड ब्लड था, मुझे नहीं देख रहा था, मुझे बहुत डर लग रहा था, तो मैं बस तुम्हारा शक्ल ही देख रहा था। उसके बाद में फिर हो गया, वो मेरे हस्बैंड मेरे चले गए। फिर और पंच दस मिनट के लिए मैं ओटी में थी, तब तक मेरी जो गायनक है वो हाथ धोकर आई, और जो मेरे थे एनेस्थीसिया वाले वो भी थे, उन्होंने मुझे बोला कि you are so patient, बहुत अच्छे से आपने करवाया। मैंने कहा हाँ, वो बस मुझे थोड़ी सी उल्टी हो गई ना, I didn't expect that. तो he was like it's very normal, होता है कभी कभी, वो प्रेशर से हो जाता है, तो it's okay. फिर हो गया, फिर दोनों डॉक्टर भी निकल गए और मुझे भी स्ट्रेचर पे लेके बाहर चले गए। और मैं एकदम होश में थी, ऐसा नहीं कि मैं सो रही हूँ, मुझे सब पता है। फिर मुझे ले गए बाहर और रिकवरी रूम में अगेन जहाँ मैं स्टार्टिंग में थी वहाँ पे मुझे फिर से रख दिया। तो मैंने पूछा नर्स को कि सिस्टर मुझे कितनी देर यहाँ पे रखेंगे मेरी फैमिली, तो उन्होंने कहा कि अब यहाँ पे आप थ्री आवर्स रहोगे। तो मैंने घड़ी देखा, जस्ट रिकवरी रूम में मुझे लिटाया, सामने मेरे तो घड़ी थी, तो मैं घड़ी में देख रही हूँ तो बज रहा है दस बजने में बीस मिनट का टाइम है, और मैं सोच रही हूँ कि इतनी जल्दी हो गया एक्चुअली c section, मतलब पौने नौ बजे शायद मैं अंदर गई होंगी या नौ बजे, ऐसा पौने नौ बजे गई थी शायद, और देखो अभी मैं आ भी गई बाहर, सब कुछ हो भी गया, बड़ा जल्दी जल्दी होता है ये मैं देख रही हूँ। और बेबी को उस समय मैंने पूछा नर्स को कि बेबी कितने बजे एग्जैक्ट हुआ, तो उन्होंने मुझे टाइम बताया, और टाइम इधर उन्होंने मुझे बताया और मैं देख रही हूँ घड़ी की बेबी को हुए कितना टाइम हो गया है, तो मैं देख रही हूँ बेबी को हुए चालीस मिनट हो गया, और मैं सोच रही हूँ कि बेबी हैगा, तब तक दूसरी नर्स आती है और मेरे ऊपर बेबी को रख के बोलती है कि will feed the baby. तो एक्चुअली जो फर्स्ट आवर होता है delivery के बाद उसको गोल्डन आवर बोलते हैं, उसमें आपके बेबी को अगर आपका मिल्क मिल जाता है ना तो बहुत ही अच्छा होता है। तो एग्जैक्टली मुझे याद है क्योंकि मैंने घड़ी देखा था कि 40 मिनट जब हुआ था बेबी को हुए, तभी बेबी का पहला फीड मेरा खुद का मिल्क उन्होंने दे दिया बेबी को। तो दिस इज़ वेरी गुड, ये होना चाहिए, प्रैक्टिस हर हॉस्पिटल में करना चाहिए और c section में भी करना चाहिए। मैंने सुना था कि c section में ऐसा नहीं करते हैं, पाउडर दे देते हैं, मतलब फार्मूला दे देते हैं, पर मेरे केस में ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। मैंने बेबी को खुद फीड कराया फोर्टी मिनट्स में खुद, मतलब मैं लेटी हुई थी तो नर्स रहती हैं, वो आपके ऊपर रख देती हैं बेबी को, वो पकड़ती हैं बेबी को, वो फीड करवाती हैं। बेसिकली एक घंटा तक मैं ठीक थी, बीस मिनट बेबी ने फीड किया, आधा घंटा बेबी मेरे साथ था। जैसे वो बेबी को मुझसे दूर ले गए और कुछ मेरा वाइटल्स चेक कर रहे थे, मुझे ठंड लगने लगी अचानक से, तो शिवरिंग स्टार्ट हो गई। तो मैंने बोला नर्स को कि मुझे ना ठंड लग रही है, तो उन्होंने कहा कि ठीक है हम देखते हैं। तो उन्होंने दो कंबल डाल दिया।
दस मिनट बीते होंगे, मुझे और ठंड लगने लगी, इतनी कि मेरे होंठ काँप रहे थे, शिवर कर रही थी मैं। तो फिर मैंने कहा मुझे बहुत ठंड लग रही है। तो उनके पास ना हीटेड ब्लैंकेट होता है जो कनेक्टेड होता है ना वायर से, गर्माहट मिलती है, उन्होंने ला के मेरे ऊपर में वो कंबल रख दिया। तो कंबल को मैंने यहाँ तक डाल लिया। पंद्रह बीस मिनट कंबल ओढ़ने तक में मुझे ठंड लगती रही, वो वाला कंबल के बाद फिर ठंड भी ठीक हो गई। तो फिर डॉक्टर आई राउंड के लिए, उन्होंने देखा, मुझसे पूछा कि आई ओके, कोई दिक्कत हो रही है? मैंने कहा नहीं कोई दिक्कत नहीं हो रही थी, बस ठंड लग रही थी, अभी ठीक है। तो उन्होंने कहा ठीक है, बीपी नॉर्मल है, सब कुछ नॉर्मल है, अब ये बताओ कि तुम जब पैर थोड़ा सा मूव कर पाओ ना, जब तुम्हारे पैरों में सेंसेशन आ जाए तो तुम नर्स को बताना, फिर ही तुम्हें हम नीचे शिफ्ट करेंगे, तो उससे पहले नहीं कर सकते हैं। तो मैंने कहा ठीक है। तो उस टाइम जो हो गया था, मेरे delivery हुए हुए लगभग डेढ़ घंटे तो हो ही गए होंगे, डेढ़ पौने दो घंटे, और मेरे पैरों में सेंसेशन जो है तब तक नहीं आया हुआ था। तो मैंने कहा चलो मतलब ये तो क्रिटिकल है, जब तक यहाँ पैर में आएगा नहीं, लोग मुझे रूम तो भेजेंगे नहीं, तो मैं ना अंगद से मिल पाऊँगी और ना ठीक से बेबी को देख पाऊँगी। फिर उस बीच में एक बार और बेबी को उन्होंने फीड कराया राइट साइड ला करके, और उसके बाद ना हल्का हल्का सा मैं पैर मूव करने का ट्राई करने लगी, क्योंकि मैं समझ गई कि अगर मैं थोड़ा ट्राई नहीं करूँगी तो पता कैसे चलेगा। तो मैं हल्का सा राइट करती थी, लेफ्ट करती थी, ट्राई करती थी। जब मुझे लगा कि हाँ सेंसेशन जो है ओके ओके आ गया है, मतलब ऐसा नहीं कि फुल आ गया है, पर मैं हल्का मूव और टर्न अपने पैरों को कर पा रही हूँ, तब मैंने बताया सिस्टर को कि हाँ मैं फील कर पा रही हूँ, इट्स ओके. तो उन्होंने कहा ठीक है आपको हम शिफ्ट करेंगे। रूम में एंटर हो रही थी, सबसे पहले मैंने अंगद को देखा, अंगद ने बोला बेबी भी रूम में है, हम लोग सब लोग रूम आ गए। एंड रूम आने के बाद में उस पूरे दिन ना आपको अगेन कुछ खाना नहीं रहता है। उन्होंने कहा कि आपको हम सिर्फ रखेंगे लिक्विड पे, और लिक्विड में भी क्या देंगे तो बस आपको हम वाटरमेलन जूस दे सकते हैं या आपको हम नारियल पानी दे सकते हैं। तो जब तक बेसिकली आप विंड ना पास करो तब तक आपको हम सॉलिड्स नहीं स्टार्ट कर सकते हैं। एंड उस पूरे दिन 24 घंटे के लिए आपको लेटे रहना है, सर नहीं उठाना। रूम में आई, रूम में आने के बाद लेटी रही, हर दो दो घंटे पे बेबी को फीड करना रहता है, तो नर्स आती है फीड करवाती है। और मेरे बेबी को टचवुड जब से वो पैदा हुआ है तब से लेकर के मैंने कभी भी फार्मूला नहीं दिया। तो नर्स आती थी, वो बेबी को रखती थी, फीड करवाती थी। एंड टचवुड मेरा जो मिल्क है प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा था, क्योंकि जब डॉक्टर आई थी, मैंने व्लॉग में बताया है ये सब एक्चुअली, डॉक्टर आई थी चेक करने के लिए लैक्टेशन वाली, उन्होंने बोला कि आपका बहुत अच्छा प्रोडक्शन है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको मेंटेन करिए, बेबी को हर दो घंटे पे फीड करते रहिए एंड रात को ढाई घंटे पे आपको फीड करना है अभी। तो नर्स आती थी, वो फीड करवाती थी, तो इस तरीके से रात में भी वो अपने टाइम पे खुद ही आती थी, फीड करवाती थी। तो वो ऐसा रहा वो दिन, पहला दिन बस मैं लेटी रही, आपको कहीं उठना नहीं है, कुछ भी खाना नहीं है एंड बेबी को फीड करवाना है, बस उतना ही। तो यहाँ तक तो सब ठीक है। एक जो मुझे प्रॉब्लम आई जो अगेन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, वो था मेरे बॉडी में मुझे स्टमक एरिया में ना इचिंग स्टार्ट हो गई। तो मैं रूम आई, उसके दो घंटे के बाद से ही लाइक चार साढ़े चार बजे से ही मुझे इचिंग स्टार्ट हो गई स्टमक में। तो डॉक्टर को बोला कि मुझे इचिंग हो रही है, तो उन्होंने मुझे लैक्टोकैलामाइन दिया कि ये लगा के देखो, उससे भी ठीक नहीं हुआ, वो इचिंग मेरी बढ़ती गई।
तो वो मेरे स्टमक में हो रही थी, फिर मेरे थाइज़ में हो रही थी, रात के 10 बजे के आसपास तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। फिर डॉक्टर को हमने बोला तो उन्होंने हमें एविल खाने को दिया दवाई, उससे भी ठीक नहीं हुआ। पूरी रात मुझे फर्स्ट नाइट अगर कुछ भी तकलीफ़ आई है वो सिर्फ मेरी इचिंग की आई है, स्टमक से लेकर के थाइस तक बहुत इच हो रहा था, बाकी आई वॉज नॉर्मल। इस तरीके से वो रात मैंने बिताई। सुबह डॉक्टर्स आए तो उन्होंने मुझे कहा कि ये जो इचिंग हो रही थी वो इसलिए हो रही थी क्योंकि आपको जो हम देते हैं epidural, उसके साथ में एक और दवाई देते हैं, तो कई बार उसके रिएक्शन से किसी किसी पेशेंट को इचिंग हो सकती है जो कि 24 आवर्स होते होते खुद ब खुद ठीक हो जाती है, इस पर कोई दवाई भी काम नहीं करेगा। तो जो इचिंग है वो नेक्स्ट डे 11 बजे तक में मेरा ख़त्म हो गया था बिल्कुल भी। तो हाँ, रूम आने के बाद ये एक प्रॉब्लम रही, अदरवाइज़ रूम आने के बाद मुझे कोई भी और दिक्कत नहीं हुई, मुझे कभी भी हेडेक की प्रॉब्लम नहीं आई या फिर मुझे ऐसा नहीं हो रहा था कि कहीं पे तकलीफ़ हो रही है। अब बात आती है फर्स्ट वॉक की, जो सब लोग इसके बारे में बातें करते हैं कि c-SECTION के बाद फर्स्ट वॉक कैसा होता है, क्या होगा। तो फर्स्ट नाइट बीत गया, सुबह सुबह नेक्स्ट डे छः बजे ही नर्स आ गई कि आपको चलिए वॉक करना है, तो वो आपको पकड़ती है और आपको वॉक कराती है। तो इस वॉक का भी एक्सपीरियंस I guess सबका अलग-अलग होता होगा, मुझे नहीं पता किसका कैसा होता है। पेन होता है डेफिनेटली, मैं ऐसा तो नहीं बोल सकती पेन होता ही नहीं है, मज़े से वॉक करते हो, पेन तो होगा, पर मेरे केस में ना मुझे ऐसा कुछ पेन नहीं हुआ कि मुझे लगा मैं चल ही नहीं पाऊंगी, मैं गिर जाऊंगी, मैं रो दूंगी, मुझे ऐसा कुछ नहीं हुआ। मुझे हाँ खड़ी हुई तो लगा कि हल्का सा वीकनेस सा लग रहा है उस एरिया में और हल्का सा खिंचाव सा लग रहा है, दैट्स ऑल. ऐसा नहीं है कि बहुत पेन हो रहा है या क्रैम्प्स आ रहे हैं, कुछ भी नहीं। अगर आप मेरा व्लॉग देखोगे तो वॉक करके मैं वॉशरूम गई हूँ और वॉशरूम से ही व्लॉग किया है मैंने, और मैंने वहाँ बोला है कि थोड़ा पेन तो हुआ, ठीक है। उसके बाद आके मैं चेयर पे बैठी हूँ आराम से, बैठने के बाद भी मुझे अच्छा सही लग रहा था। और फिर जो मैं बैठ के उठ उठी हूँ ना और फिर जितना चली हूँ ना, मुझे कभी पेन नहीं हुआ। तो डॉक्टर ने ये मुझे बोल दिया था रात को ही कि हल्का हल्का साइड्स बदलो और सुबह से ना चलना स्टार्ट करना, बैठना नहीं। आप बैठोगे ना तो बैठ जाओगे, मतलब आपको पेन होने लग जाएगा, जितना रेस्ट करने लगोगे, हिलोगे डुलोगे नहीं। तो आपको क्या करना है, तीन दिन तक में लेटे रहना है, वो बात सही है, लेकिन आपको बीच बीच में उठ के वॉक करना है। इसका फ़ायदा क्या होगा, एक तो फूड डाइजेस्ट होगा तो आपको गैस नहीं बनेगा, क्योंकि गैस बनेगा तो और पेनफुल होगा। और दूसरा क्या होगा कि आपका ब्लड सर्कुलेशन होगा तो हीलिंग अच्छी होगी। तो उठिए, कुछ खाइए, दस मिनट के लिए वॉक करिए, फिर आइए, फिर लेट जाइए। तो तीन दिनों के लिए सर उठाना नहीं है, अगर आप सर ज़्यादा उठा के रखोगे तो आपको हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है, पर आपको बीच बीच में उठना है, दस मिनट पंद्रह मिनट वॉक करना है, आके लेट जाना है, या बेबी को फीड कराना है फिर लेट जाना है, तो वैसे करके आपको बैलेंस करना है। तो मैं ये करना मैंने स्टार्ट किया, तो मैं बैठी चेयर पे, फिर उठी, फिर थोड़ा चली, फिर बैठी, तो मुझे ना फिर पेन होना बंद हो गया बिल्कुल भी। तो फर्स्ट वॉक में दो मिनट के लिए बेड से बाथरूम तक लगा कि हाँ यार थोड़ा सा पेन हो रहा है। अब देखिए इतने सालों से आपको पीरियड्स हो रहे हैं, क्रैम्प्स आ रहे हैं, तो इतनी आदत होती है कि ये मुझे कुछ ऐसा एक्सेप्शनल नहीं लगा। पर जैसा कि मैंने कहा सबका एक्सपीरियंस अलग अलग है, किसी को बहुत पेन होता है, लोग रोते हैं, मैंने सुना है, बहुत बोलते हैं कि बहुत बुरा एक्सपीरियंस होता है। मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, बस ओके ठीक है, इतना तो एक्सपेक्टेड था ही अब ऑपरेशन हुआ है तो। तो ना मैं जब चलने फिरने लगी थोड़ा थोड़ा ना, इडली खाया, थोड़ा देर चली, बेबी को फीड कराया, फिर पाँच मिनट चली, तो सर्कुलेशन ऑफ ब्लड जब स्टार्ट हुआ मेरे को उस दिन से लेकर के आज तक टचवुड कभी भी मेरे स्टिच पे पेट में पेन नहीं हुआ है। एंड आपने, आपको पता होगा कि मैं कितनी एक्टिव हो गई फिर धीरे धीरे, अगर आप व्लॉग्स देखते आए हो तो मैं फुल एक्टिव हो गई उसके बाद, तो मुझे कभी कुछ पेन नहीं हुआ। मेरी हीलिंग भी जो स्टिच की है वो टेन डेज़ में हो गई। डॉक्टर ने कहा था कि टेन डेज़ बाद आना फिर आपकी हम पट्टी हटाएंगे, तो मैं पट्टी हटाया, उन्होंने कहा फुल आपकी हीलिंग हो गई है, तो मुझे तो कुछ नहीं लगा। तो हाँ, ऐसा रहा फर्स्ट वॉक। उसके बाद में मैं हॉस्पिटल में मैंने स्टे किया तीन दिनों के लिए। तो जिस दिन एडमिट हुई उस दिन पूरा दिन, नेक्स्ट डे पूरा दिन, और थर्ड डे में जा कर के दो बजे ही हमारा डिस्चार्ज हो गया। तो Cloudnine में c-SECTION में अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है आपके तो आपको तीन दिन में डिस्चार्ज कर देते हैं। तो दो बजे हमारा डिस्चार्ज हो गया। रैप अप करते हुए सब कुछ करते हुए हम चार बजे पाँच बजे वहाँ से निकल भी गए। बेबी को भी जॉन्डिस नहीं था, कोई टचवुड कॉम्प्लिकेशन नहीं थे, तो बेबी भी डिस्चार्ज हो गया। अगर बेबी को कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते तो हमें स्टे करना पड़ता, तो उसका भी जॉन्डिस निकला नहीं और कभी फिर जॉन्डिस हुआ ही नहीं उसको। तो हम लोग आराम से घर भी आ गए। जब तक मैं वहाँ थी सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट डे को जो पेन किलर्स दिया गया था ना, वो मुझे दिया गया था ड्रिप के थ्रू, सिर्फ फर्स्ट डे। सेकेंड डे में डॉक्टर राउंड पे आई थी और सुबह ग्यारह बजे उन्होंने मुझे आगे बोला कि अब से आपको हम लोग जो भी मेडिकेशंस देंगे ना वो ओरल देना स्टार्ट करेंगे। तो पेन किलर्स आपको दिया जाएगा फाइव डेज़ के लिए, पर ओरल दिया जाएगा। उन्होंने बस मुझे नॉर्मल पेन किलर्स दिए और एंटा एसिड दिया और एंटीबायोटिक दिया पाँच दिनों के लिए, जो कि मैं घर आके भी खाई। तो घर आने के बाद दो दिन तक मेरा वो चला। तो ओवरऑल मेरे को इतना ही दिया गया, उसी पेन किलर की वजह से ही मुझे कोई पेन फील नहीं हुआ। तो मैं नहीं बोलूँगी कि अगर ओरल दे रहे थे तो पेन हो रहा था मुझे, ड्रिप में दे रहे थे तो नहीं हो रहा था, नहीं, ओरल में शिफ्ट करते भी मुझे पेन नहीं हो रहा था। और जब मैंने पेन किलर छोड़ दिए उसके बाद भी मुझे कोई पेन नहीं हो रहा था। तो आप बिल्कुल घबराइए नहीं कि अगर मेडिसिन बंद हो जाएगा तो क्या पेन होगा। वो तभी होगा जब आपके स्टिच में कुछ प्रॉब्लम हुई है, हील नहीं हो पा रहा है या कुछ इन्फेक्शन हो गया है, तो ही आपको पेन करता है। अदरवाइज़ तो मुझे कुछ पेन नहीं हो रहा था। घर आके भी दो दिन में दवाई खत्म हो गई और मैं नॉर्मल सी मैं रहने लग गई। कभी इसके बाद ऐसा नहीं हुआ टच वुड कि मैंने पेन किलर खाया है, डॉक्टर को मैसेज किया है कि मुझे पेन हो रहा है तो मैं दवाई खाना चाहती हूँ, मुझे दवाई लिख दो, कुछ भी नहीं हुआ ऐसा। उसके बाद में हम लोग वहाँ से डिस्चार्ज हो गए और घर आ गए। टेन डेज़ के बाद जा कर के जो पट्टी है वो हटवा दी। और ये पट्टी भी जो लोग लगाते हैं ना, वो मुझे डिस्चार्ज के दिन में ही उन्होंने ड्रेसिंग करके एक ऐसी पट्टी लगा दी थी जो उन्होंने कहा था कि अगर आप इसमें नहाते भी हो, पानी भी जाता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं। तो पहले वाली बात नहीं रही कि आप शावर नहीं लोगे जब तक पट्टी स्टिच में आपके वो लगा हुआ है बैंडेज। तो थर्ड डे को ड्रेसिंग करके उन्होंने मुझे बैंडेज दे दी और मैं फिर शावर भी लेने लगी। स्पेशली मैंने थर्ड डे डिस्चार्ज के डे में शावर लिया है, मैंने व्लॉग में भी बताया। तो उधर से ही मैंने शावर लेना स्टार्ट कर दिया। डॉक्टर ने मुझे बोला था कि एवरी डे शावर लेना है क्योंकि बेबी आप फीड करा रहे हो तो आपको हाइजीनिक रहने की ज़रूरत है। तो वैसी वाली पट्टी होती है। एंड टेंथ डे में जाकर के जब वो मैंने पट्टी हटवा दी, डॉक्टर ने बोला आपका हील हो गया है, फिर कोई पट्टी नहीं लगी, कोई दवाई उसके ऊपर नहीं, कोई ऑइंटमेंट लगाने की ज़रूरत आपको नहीं होती है, अनलेस कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो या कुछ प्रॉब्लम ना हो गई हो।
तो बस उसके बाद से आपने देखा होगा कि मेरी रिकवरी कैसी रही है। ब्लॉग्स में छठी में मैं ज़मीन पे बैठी थी, आराम से पूजा किया, आराम से उसके बाद में मैं चलती फिरती रहती हूँ, घूमती फिरती रहती हूँ, तो आप देख ही रहे हो। तो ऐसा रहा मेरा c-SECTION का एक्सपीरियंस। अगेन मैं बोलूँगी सबका अलग अलग होता है, शायद आप किसी और का सुनोगे तो बोलेंगे कि हाँ बहुत कुछ हुआ, रिकवरी में टाइम लगा, और किसी किसी का आप सुनोगे कि हाँ बड़े अच्छे से हो गया। जैसे मेरा हुआ कि मुझे उल्टी हुई ओटी में, किसी किसी को ये भी नहीं होता है, मज़े मज़े से वो लोग करवाते हैं, किसी किसी को बहुत कुछ होता है ओटी में भी और बहुत तकलीफ होती है। तो सबका ना every pregnancy is different and every delivery is different, कोई भी सिमिलरिटी आपको नहीं मिलेगी, पर फिर भी आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि क्या क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो मेरी जर्नी जो है वो ऐसी रही है Cloudnine की। एंड खर्चा कितना आया है भी मुझे बहुत लोग पूछते हैं, तो मेरी delivery का खर्चा आया है डेढ़ लाख रुपए, और डेढ़ लाख में से एक लाख रुपए जो थे वो हमारे इंश्योरेंस की तरफ से थे, जो कि मेरे हस्बैंड के ऑफिस के इंश्योरेंस में थे, कॉर्पोरेट इंश्योरेंस। तो एक लाख तो इंश्योरेंस वालों ने दे दिया, फिफ्टी थाउजेंड हमें हमारे घर से लगा। तो Cloudnine में c-SECTION होने का, थ्री डेज स्टे करने का हमें खर्चा पड़ा है डेढ़ लाख रुपए, बस, उससे ज़्यादा एक रुपये भी नहीं। तो ये उन्होंने पैकेज में बताया ही था, मैंने पहले भी शेयर किया था कि इतने लगते हैं और एग्जैक्टली इतने ही लगे। अब अगर बेबी किसी का बीमार हो जाए, एन आई सी यू में जाए, जॉन्डिस हो जाए, कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो जाए, तो फिर आपको एक्स्ट्रा लग सकता है, पर मुझे डेढ़ लाख रुपए लगे हैं। तो आई होप मैंने आपके सारे क्वेश्चंस का भी आंसर दे दिया और अपनी एक्सपीरियंस भी आपको बता दी। बाकी मैं इतना ज़रूर बोलना चाहूँगी वीडियो एंड करने से पहले कि जो भी delivery आपकी हो रही है, वजाइनल हो रही है, c-SECTION हो रही है, जैसा भी जो भी हो रहा है, आप ये बात निश्चिंत रहिए कि एक बार बेबी आपके पास आएगा, आपके गोद में आएगा, आप उसको देखोगे, आप सारे कष्ट, सारे दर्द, सारे टेंशन को भूल जाओगे। वो एक, एक बहुत ही मैजिकल मोमेंट होता है जब उसको देखते हो, उसको फीड कराते हो। ये ऐसा एक एक्सपीरियंस है जो आप लोगे तो ही आप समझ पाओगे। तो इसके आगे तो कोई डर, कोई दर्द की कोई जगह ही नहीं है। तो बी स्ट्रॉन्ग, सब अच्छा होगा, थिंक पॉजिटिव। और अगर आपको थोड़ा भी डर लग रहा है तो ज़रूर मेरे हॉस्पिटल के व्लॉग्स देखिएगा, आपको हिम्मत आएगी। चलिए इसी के साथ मैं आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो। मैं मिलूंगी आपसे अगली बार, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए और मेरे वीडियोज़ को देखते रहिए। Bye bye.